नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संजीव गुसाई, लेके आया हूं आपको आज राजेश्वर नगर PNB bank के पास। यहां मैं आपको दिखा रहा हूं एक 113 गज का डुप्लेक्स हाउस, जिसके अंदर 3 कमरे, store room, drawing, dining, kitchen बढ़िया बना हुआ है। बड़ी गाड़ी की एक पार्किंग है। दोस्तों ये एक ऐसी लोकेलिटी है राजेश्वर नगर, आप समझ सकते हैं कि जो एक गवर्नमेंट की कॉलोनीज काटी हुई थी, MDDA की कॉलोनी कटी हुई थी, तो इसमें फेस वाइज है 1 2 3 4 5। तो आप ये समझिए राजेश्वर नगर फेस 5 के साथ में लगता है और रोड से हार्डली 100 मीटर पे है। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ से नियर बाय सारी चीज़ें पड़ती है, जैसे टचवुड स्कूल हो गया, हेरिटेज स्कूल हो गया, नीचे IT park हो गया, दून हेलीपैड हो गया, DPS school हो गया, मैक्स हॉस्पिटल, पैसिफिक मॉल, यहाँ से हार्डली 10 मिनट की ड्राइव पे। तो आइए दोस्तों, मैं अपना वीडियो शुरू करता हूँ। तो दोस्तों ये है हमारे घर का एलिवेशन। 113 गज के अंदर ये बना हुआ है, आप देख सकते हैं। ये एंट्रेंस है इसकी। एक गाड़ी की पार्किंग आपकी बाहर पे भी आ जाती है, एक बड़ी गाड़ी की पार्किंग आपकी यहाँ आ जाती है। स्कूटी अगर आपके पास है, बाइक स्कूटी, तो आप यहाँ अपनी आराम से बाइक स्कूटी खड़ी कर सकते हैं। 2 गेट हैं, एक गेट ये है और एक ही गेट है मेन एंट्रेंस के लिए। ये ड्राइंग एरिया, डाइनिंग एरिया और साथ में ये किचन, मॉड्यूलर किचन बनाया गया है। फॉल सीलिंग, कंसील लाइट्स इसमें ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। ये है पहला बेडरूम। आप देखिए सुंदर फॉल सीलिंग का काम किया गया है। कबर्ड्स में इंस्टॉल्ड है ऑलरेडी, ड्रार भी दिए हैं। अच्छी हाइट है, वॉशरूम अटैच है।
मॉड्यूलर फिटिंग की गई है, सुंदर टाइलें और पैनलिंग करी गई है ऊपर रूफ पे। दोस्तों आपने कई घर देखे होंगे जिसके अंदर वॉशरूम के अंदर जो टाइल्स यूज होती है बड़ी चटकीली सी, कलर बहुत गंदे से होते हैं, एक फील ही नहीं देता है। तो बड़ी सोबर टाइल दी गई है वेंटिलेशन के लिए, बाकायदा यहाँ पे विंडो दी गई है। ऊपर आप अपना अगर चाहे तो विंडो एसी इंस्टॉल कर सकते हैं। ये वॉशिंग एरिया है। सेफ्टी पर्पस के लिए ऊपर भी जाल पूरा लगाया गया है। किचन से वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे एक विंडो दी गई हुई है। एक कॉमन वॉशरूम। आप देखिए नॉर्मल रूफ नहीं छोड़ी गई है, पैनलिंग करी गई है, उसमें भी कंसील्स और स्टेनलेस स्टील्स के ग्लासेस जो वर्किंग की गई है वो बहुत अच्छी लग रही है। टाइल का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। जैसा कि मैंने आपको कहा था कि एक मेन डोर से एंट्रेंस इधर से भी है, आप चाहे तो सेपरेशन भी कर सकते हैं। जैसे किसी को सिर्फ एक बेडरूम की ज़रूरत है और बाकी का ऊपर का वो रेंट आउट करना चाहते हैं तो यहाँ से दरवाज़ा बंद करके और बाहर से, बिल्कुल बाहर से ही उसकी एंट्रेंस हो जाती है। बहुत बढ़िया granite का यूज़ किया गया है, साथ में SS की रेलिंग, खुली चौड़ी स्टेयर है। ये यहाँ पे आप अपना पूजा रूम बना सकते हैं। आप अपना यहाँ पे कोई चाहे तो एक पेनेट्री और बना सकते हैं, बाकायदा प्रोविज़न छोड़ा गया है उसका। ये यहाँ का ड्राइंग एरिया हो गया। जैसा कि हमने नीचे एक बेडरूम देखा था, same as it is bedroom है। फॉल सीलिंग का यूज़ किया गया है। ये एक अलमीरा, कबर्ड और वॉशरूम।
वेंटिलेशन के लिए जैसे नीचे एक विंडो दिया गया था जो कि पीछे शाफ्ट पे खुलती है। यहाँ पे भी ग्रिल लगा के बाकायदा टफन ग्लास का यूज़ किया गया है। आप अपना कुछ सामान यहाँ रख सकते हैं, स्टोर रूम भी बना सकते हैं चाहे तो। और पूरा सेफ्टी पर्पज से इसको कवर्ड किया गया है। बढ़िया बोर्ड के दरवाजे हैं, 50 mm के करीब इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं। और ये अपना third bedroom, simple sober colour scheme है, off white creamish, proper ventilation और सनलाइट के लिए विंडो इंस्टॉल किए गए हैं बड़े। ये आपका ड्रेसिंग और अपना एक कबर्ड यहाँ दिया गया है। फोर्थ वॉशरूम जो कि अटैच है, बड़ा स्पेशियस वॉशरूम है दोस्तों। देखो जैसे मैंने कहा कि कहीं पे भी चटकीले कलर यूज़ नहीं किए गए हैं, बड़े सिंपल सोबर कलर कॉम्बिनेशन के साथ आप देख सकते हैं। डोर की हाइट देखिए। और ये है बालकनी, खुली बड़ी स्पेशियस बालकनी है। आप चाहे तो अपनी वॉशिंग मशीन यहाँ पे भी इंस्टॉल कर सकते हैं। आसपास का एरिया देखिए दोस्तों, ये जैसे मैंने आपको कहा था कि रोड बिल्कुल पास में है, तो आप यहाँ से रोड देख सकते हैं, बिल्कुल नियर है, ट्रैफिक चलता हुआ। अच्छे सुंदर घर बने हुए हैं, कुछ नई कंस्ट्रक्शन भी हो रही है। आइए मैं आपको एक बारी रूफ पे और ले चलूँ और रूफ से पूरा एक बारी एरिया आपको दिखाता हूँ कैसी बसागत है।
ये एक स्टोर रूम, आप अपना ऑफिस भी बना सकते हैं। इनफैक्ट अच्छी डेप्थ है। स्टेयर्स को भी पूरा पैनलिंग करी गई है, फॉल सीलिंग की गई है, कंसील लाइट्स लगाई गई है, अच्छा पैसा लगा है। ये है अपनी रूफ, आप देख सकते हैं नज़ारा प्रकृति का भी यहाँ से। दो टंकियाँ 500-500 लीटर की, 1000 लीटर की वाटर की टैंक इंस्टॉल्ड है। रूफ से देखिए आपको ये नज़ारा मिलने वाला है। सुंदर बढ़िया छत, खुली धूप, लाइट, एयर, सारा प्रॉपर तरीके से इसको घर को डिज़ाइन किया गया है, बनाया गया है। गज का घर जो कि राजेश्वर नगर फेज 5 के पास है और मेन Sahastradhara Road से हार्डली 100 मीटर पे है। बिल्डर ने घर बहुत तसल्ली से बनाया गया है, कहीं कॉम्प्रोमाइज़ मुझे तो नहीं लगा। फॉल सीलिंग वॉशरूम तक करी गई है, पैनलिंग करी गई है। 3 बेडरूम सेट, 4 वॉशरूम, एक स्टोर रूम मिलता है। ऊपर स्पेस है एक और पेनेट्री बनाने की, आप पूजा रूम बना सकते हैं। जैसे कि अगर कंबाइंड फैमिली हो छोटी, अगर किसी की छोटी फैमिली है तो वो नीचे अपने लिए एक बेडरूम ले सकता है और अपना ड्राइंग डाइनिंग यूज़ करके इसको बाहर से ही कवर कर सकता है, बंद कर सकता है। सेपरेट एंट्री है ऊपर जाने की, और ऊपर के 2 रूम किसी को रेंट पे दे सकता है। या अगर एक फैमिली, बड़ी फैमिली है थोड़ी, जो कि तीनों बेडरूम यूज़ कर सकती है, तो वो ऊपर का जो स्पेस हमने पेनेट्री के लिए छोड़ा है उस स्पेस को यूटिलाइज कर सकता है एज ए टेम्पल, उसको टेम्पल बना के अपना अच्छा से यूज़ कर सकता है। दोस्तों घर बहुत स्पेशियस तरीके से, जगह छोटी है 113 गज है, मगर घर स्पेशियस खुला बनाया गया है अकॉर्डिंगली। वेस्टेज बहुत कम है, वेंटिलेशन प्रॉपर है, विंडो बहुत अच्छे तरीके से दी गई है जिससे कि सनलाइट आ रही है, हवा जाती है, तो वेंटिलेशन प्रॉपर है, सनलाइट आ रही है घर के अंदर। छत पे से मैंने जैसे आपको व्यू दिखाया, प्रॉपर तरीके से पूरा पहाड़ का भी व्यू मिलता है, शहर का भी व्यू मिलता है, शहर के इतने पास है। जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि near by schools, colleges, Siddhartha law college यहाँ बिल्कुल पास में पड़ता है।
और DDA Dehradun defence academy बिल्कुल पास में पड़ती है। ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल पास में मिलती हैं। IT park बिल्कुल नियर है। तो ऐसी ऑप्शंस हैं। अब आप ये जरूर जानना चाहेंगे कि इसका प्राइस क्या है, तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, इस घर की कीमत बिल्डर की आस्किंग है 85 लाख रुपीस। बैंक लोन इसमें मिल जाएगा। आप आइए, बात कीजिए, बिल्डर से बैठिए, जहाँ पे भी आपकी नेगोशिएशन होती है कीजिए, हम बिल्कुल आपकी नेगोशिएशन करने में पूरी आपकी हेल्प करेंगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। हमारे चैनल Property Addiction के साथ बने रहिए, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए और अपना प्यार स्नेह ऐसे ही हमें देते रहिए। आपका अपना दोस्त संजीव गुसाई, नमस्कार।